हमको लगता है कि विकास करने के लिए देना ही नहीं चाहता है। हम तो पहले भी बोले, भाषा का कोई मुद्दा नहीं है। एक तो दो ढाई साल कोरोना ने ले लिया राज को, पूरे देश को, और जब अब विकास करने का वक्त आया है तो ये मुद्दा अब जो है डाइवर्ट हो रहा है, भाषा पे चला जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं आरएसएस बीजेपी का चाल है, वो पीछे से कुछ लोगों को उस्का करके।
हाल में ही आप देख रहे हैं कि भाषा विवाद जो है वो गहराता जा रहा है <coughs> झारखंड में, बोकारो में, धनबाद में जिस तरीके से भाषा विवाद हुआ, अब इसका जो रूप है वो गोड्डा में भी देखने को मिलेगा। आज पूर्व विधायक अमित महतो भी यहाँ पर पहुँचे हैं और भाषा विवाद और को लेकर जिस तरीके से वो अपनी बात करें, तो आप इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, हम ये कहते हैं कि कुरमाली भाषा को लागू करना चाहिए, भाषा पे किसी को विवाद नहीं होना चाहिए। खूबसूरती तभी रहता है जब सभी भाषाएं के लोग तरह तरह के एरिया हैं, एरिया वाइज भाषाएं हैं, इसमें किसी को भाषाएं का विरोध नहीं करना चाहिए। सब लोग स्वतंत्र हैं। कल तक आप उसी भाईचारा में रहे जो लोग 40-40 साल से 50-50 साल से घर बना लिए, सबके अलग अलग भाषाएं हैं, अलग अलग रहन सहन है, उस पर से तो कोई विवाद ही नहीं होना चाहिए। बशर्ते उनकी जो अपनी पर्सनल मांग है वो मांग को उसको रखना चाहिए। और हम लोगों ने भी बोले हैं कि गोड्डा में कुरमाली भाषा लागू होना चाहिए, मैंने खुद मुख्यमंत्री को लेटर लिख के दिए हैं और कहे हैं, लेकिन दूसरे के किसी भाषा पे उठ जाने के उसी दिन क्लियर कर दिए कि कोई भोजपुरी और मैथिली भाषा नहीं हटेगा और ये मेरा भाषा को कोई हटा नहीं सकता है, ये भाषा हमारा जो है मातृभाषा है, उससे रहेगा।
1932 खतियानी लागू करने के लिए वो कह रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, हम आपको बता दें स्पष्ट, डोमाइल डोमसाइल में बाबूलाल मरांडी चले गए, याद होगा आप लोगों को, पूरे प्रदेश के लोगों ने देखा था इस राज्य में क्या भयावह स्थिति हो गया था, लोग किस तरह से भागे जा रहे थे, जान दे रहे थे, कितने गरीब गुरबा टूट का जो है घर ध्वस्त हो गया। तो डोमसाइल का मुद्दा उठा के बाबूलाल जी समाप्त हो गए, ये आपको पता है। और हम ये जानना चाहते हैं कि जिसके साथ आपने अपनी बेटी को जो है बहू बनाए, आपने जिस बेटा का जो है दामाद बनाए, और आज उसी को कहते हैं कि ये कि जो क्या वो लड़ाई में नहीं था जो 50 साल तक जो है यहाँ पे आपके साथ मिलजुल के लड़ाई लड़ा, इस राज को अलग करने के लिए जो है लड़ाई लड़ा, क्या उसको आप भगा दीजिएगा? और हमारे लोग के मैनिफेस्टो में ये कहीं से नहीं था। हम लोग के मैनिफेस्टो में था यहाँ के नौजवानों को रोजगार कैसे मिले, नौकरी कैसे मिले, बेरोजगारी खत्म कैसे हो, यहाँ के लोग भूखे नहीं मरे, सिंचाई की व्यवस्था कैसे हो, शिक्षा की व्यवस्था कैसे हो, स्वास्थ्य की व्यवस्था कैसे हो, हमारा लड़ाई वहाँ पे है। मेरे मैनिफेस्टो में क्लियर है।
तो क्या लगता है कहीं ना कहीं शिक्षा, रोजगार, इन सारे मुद्दाओं को पीछे छोड़कर भाषा और 1932 का खतियान लागू, ये सब कहीं आगे हो जा रहा है क्या?
हमको लगता है कि विकास करने के लिए देना ही नहीं चाहता है। हम तो पहले भी बोले भाषा का कोई मुद्दा नहीं है। एक तो दो ढाई साल कोरोना ने ले लिया राज को, पूरे देश को, और जब अब विकास करने का वक्त आया है तो ये मुद्दा अब जो है डाइवर्ट हो रहा है, भाषा पे चला जा रहा है। इस तरह से सरकार को डैमेज करना चाहता है। निश्चित रूप से सरकार भी समझ रहा है और पूरे राज्य के एक एक लोग समझ रहा है। अब कुछ लोग हैं इसको चला रहा है, चल।
क्या लगता है इसका निष्कर्षण क्या निकलेगा? जिस तरीके से विवाद हो रहा है, दिन प्रतिदिन जन सैलाब सड़कों पर उतर रहा है, इसका विरोध जता रहे हैं, तो इसका लगता है निराकरण क्या हो सकता है?
देखिए, हम तो पहले भी बोल चुके हैं, निराकरण निराकरण जो जनमीन चीज़ है, जो होना चाहिए, ये सर्वदलीय मीटिंग होगा, सर्वदलीय मीटिंग में सरकार बैठेगा, सभी पार्टी के लोग बैठेगा, और जो जनमीन चीज़ है उस पर जो है कैबिनेट डिसीजन लेगा। अब आंदोलन करने के लिए लोग स्वतंत्र है, रोज किसी न किसी मुद्दे ले कोई लोग आंदोलन करता है, क्या सब चीज़ का निदान निकल जाता है क्या? लेकिन जो सही निदान होगा निश्चित रूप से वो निकलेगा।
तो देख रहे थे हमारे साथ गोड्डा के पूर्व विधायक संजय यादव जी थे। जो सही चीज़ है उनका निदान होगा, इनका इनका कहना था, और होना भी ऐसा ही चाहिए कि विभिन्न मुद्दाओं को लेकर लोग सड़कों पर उतरते हैं, लेकिन जो सही चीज़ रहता है उनका निदान निकलता है। आने वाले दिनों में ही पता चल पाएगा कि भाषा विवाद और 1932 का खतियान लागू झारखंड में होता है या नहीं होता है, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। फिलहाल ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें EXPRESS News और बने रहें हमारे साथ।